करव्य विजन टेस्ट क्लास्ट सब्जक्ट लीगलिस से जोंड इंगलिस का यह पेपर है रहेरो पेपर दसन्वी के लिए ट्री ट्रींथ के लिए तो इस वीडियो में आपनों को फुल स्रुरूफर देने वाला हूं सभी कोस्टेंज का जितने वी आपके इस पैपनों को सल बताऊंगा उसके आंसर बताऊंगा ओके तो आप लोग वीडियो को पूरा देखना ओके तो चलिए अब मैं अपनों को सरूफन दिखाता हूं तो पहला जाओ जो आपनों कोश्चन है तो यह किस प्रक्ष्टन है तो यह एक अनसीन पैसेज इसमें लिखा दर इसमें लिखाए रीड़ दा पैसेज केर फुली एंड एंसर दफ कोश्चन गिवन फॉलोव इट ऑके तो आप लोगों को यह पढ़ना है और और इसमें जो प्रक्ष्चन है उनका अंसर देना है तो चलिए मैं लोग इनका अंसर दाता हूं कोश्चन का तो पहला कोश्चन है और अब्जेक्टिव है आ इस्टुडेंट विदाउड डिस्प्लिन इज कंपेर्ड टू आ तो इसका उतर हो जाएगा आपन जो थर्ड है असिप विथा रडर ओके अब हैं हो आर दा लीडर्स आ तो इसका अंसर होगा आप संथर्ड इस्टुडेंट से ओके फिर है नेक्स्ट कोश्चन है हो इस एन आइडल इस्टुडेंट ओके तो इसका अंसर होगा कि अन इस्टुडेंट हुई ज फुली कांसियास आफिज दूटीज एंड अवियर आफिज रिस्पॉंसिविलिटीज काल एन आइडल इस्टुडेंट ओके अब चलिए बढ़तें नेक्स्ट कोश्चन की तरफ जो की है अब एक और टूदा तू गांधी जी वहाट को टीज तूट अइडल इस्टुडेंट है तो इसका अंसर आपका होगा एक में फ्रेंट्स इसका अंसर यह वह फ्रेंट्स कहांगे फ्रेंट्स आपके पैफेंज में आपकी अंसर दिये हैं आपनों को ढूनना पड़ेगा यह रहां फ्रेंट्स इसका अंसर एक कार्डिंट टू गाधी जी ही शूड हैव दा क्वालिटी आप सिंपल लिविंग एंड हाई थिंकिंग ओके तो यहां तक आपका अंसर है तो देख लीजिए आपने नेश्ट कोश्चन की तरफ चलते हैं जो कि है वाट डज स्वामी विवेकारंद से अबाउट मेरें वोमेन तो इसका अंसर होगा दोस्तों यह रहां एकॉर्डिंट टू स्वामी विवेकारंद तो वाट अबर कंट्री नाव वांट्स आर मेन और वोमेन विथ मसल्स आफ एरन नर्फ आफ इस्टील ओके और फि इसकी बाद है हूँ कैन अकमप्लिश दियर परपज इन एनी फैशन दो इट मींस गोइंग डाउन टू दा बॉटम आफ दा ओसी एन एंड मीटिंग डेथ फेस टू फेस यहां दा उसका अंसर होगा आपकी लाश्ट कोश्टन का तो आप लोग देख लेना अब हैं पहले लोग इस पैश्ट को पढ़ लिजी अच्छी तरह से अब देखते हैं इसका अंसर ओके तो जो आपका पहला कोश्टन है इसमें ए अपकीन अपनिये दा व्लोंग सेंटेंसेज इसमें पहला है आफ़ फ्रेंड इसमें होगा दोस्तो लीपस अस खरिशना में क्या भरयेगा लीव सस्राइज और भी है जो आपका ट्रू फ्रेंड इसमें भरा जायेगा रिमेंस विट अश्ट अब है दूफरा कोश्टन we know the true characters of our friends तो इसका अंसर होगा आप संसी वाला विन वी आरें ट्रबल ओके अब बढ़ते नेस्ट कोशिंग की तरफ जो किये तीसरा विन डूबी नाट नो दा ट्रू कारेक्टर आप आप अब फ्रेंट से तो इसका अंसर दोस्तों आप लोगों का हो जाएगा तो फ्रेंट्स यह आपका अंसर की अग्याड विन वी आर हैपी एंड रिजे वी कन नाट नो दा कारेक्टर साफ आवर फ्रेंट्स यहां तक इसका अंसर हो जाएगा देख लीजिए अब हैं नेस्ट कोश्चन जो किये चो था गिव दा गिव अपोजिट आफ रिच और हैप का अपोजिट बताना है तो रिच्छ वर्षे को जाएगा ऑपका पुर्व और हैपका इस्छ प्रेंड हो अवर्ट्रॉफ रिव ड़्ट्रु फ्रेंड़ होगा तो इसका अंसर दोस्थ हो जाएगा तो इसका अंसर होगा अफ्रेंड एड हुए अधी और हिसस्या और stores कि ही विल बी अबर ट्रू फ्रेंट्स ओके अब है नेश्ट कोश्चन देख लेते हैं कि सेक्शन भी में है लिखा है रीड़ फॉलइंग पैसेज क्यार्फूली एंड डू आज इंस्ट्रक्टेड इन एंड बी विलो दा वाइसेज तो आपको एक आंसीर पैफेज दिया है इसमें आपको इसको पढ़ना है और फी क्या करना मैं जाता हूं इसमें से अब क्या करना कि में मेंक नोट्स ऑंदा एवाप एफेज और प्रॉइड टाइटल अलसो ओके तो आपको नोट्स अंड समरी बनाना है ओके तो चलिए मैं आपनों को इसका भी आंसर दिखा देता नोट्स देख लीजिए कैसा है किस तरह से आपको किस तरह से नोट्स बनाना देख लीजिए अब दोस्तों यहां जो इंस्ट्रक्शन दिया है इसको आपको नहीं लिखना है ओके आप क्या लिखना है जो आपका इसको छोण देना है कि डैट आपको यहां से समरी लिखना है कि यह पूरा समरी है तो अच्छी देख लिजिए अब चलिए बारते हैं नेश्ट कोश्चन की तरफ अब है दोस्तों नेश्ट कोश्चन जो की है राइट एन आर्टिकल और इंपोर्टेंस आफ गेम्स विद आहल पाफ दवर्वल इंपूट्स गिव गिवन विलो तो आप लोगों को इंपौर्टेंस आप गेम्स पर आटिकल लिखना है इन दिये गए इन्पूट्स वर्व साफ गेम्स का तो यहां सिसका अंसर है शुरू होता है ओके तो आप लोग अच्छी देख लिजिए यह सभी आपके अंसर यह हैं इसी का है इंपौर्टेंस अब गेम्स का तो अच्छी देख लिजिए अब दोस्तों जो आपका यहां बास दिया है यह चीजी यह चीजी आपको नहीं लिखनी है ओके अभी और यह लोगों को यह चीजी नहीं लिखनी है जितना ऊपर तक दिया गया है उतना ही लिखना है अब लोगों को यह तक लिखना है ओके इंपौर्टे साफ गेम्स का जो आपका आर्टिकल लिखना था वह यह तक लिखना है अब चलिए बढ़तें नेस्ट कोस्टिन की तरफ अब है दोस्तों ऐसे राइट ऐसे इन 200 वर्ट्स और एनिवान अधा फॉलाइंग टॉपिक्स है तो इन तेनों में से आप लोगों किसी एक विशेपनिमंध लिखना है ओके ऐसे तो बहुत लोग वंडर आप साइंस का ऐसे लिखेंगे वंडर साफ साइंस का तो आप करना इस वीडियो के डिस्क्रिप्सर में मिल जाएगा आप लोगों को उस वीडियो पर मैंने वंडर साफ साइंस का पूरा एसे बताया था अच्छी तरह से और वह बहुत ही इस से ओके जिसमें आपको कमलेटली पूरे मार्क्स मिलेंगे तो जाए लिंक डिस्क्रिप्स न आफ क्लास टेन इन गवर्मेंट हर्स कंड़ी स्कूल उजयन एंपी ओके लिखा है राइट एन अप्लिकेशन टू यूर प्रिंस्पाल एक्वेस्टिंग इम टू इसू यूर ट्रांसफर सर्टिफिकेट अब त्यूर टीपिकेट टीसी जिसे कहते हैं ऐज यूर फादर एज़ ट्रांसफर्ड टू अनधर सिटी अफ्रों को टीसी की अप्लिकेशन लिखना है तो चलिए देखा ज़एन पूरा देखा ज़ता हूं किस तरह से आप लोगो लिखना है पूरा दिखा जाए तो टीस का ध्यान अखना कुछ बातों का यहां पास जो आपका गवर्मेंट है एच एस इसकूल नंबर वन देवास एंपी जो लिखा है इसको नहीं लिखना है दोस्तों आपको इसके जम क्या लिखना है आपके जो पेपर में कोश्चन में अप्लिकेशन में जिस इसकूल का नाम दि दिया रहता है तो आप उसी इसकूल का नाम लिखिए और एड्रेस डालिए ओके और सब्जेक्ट भी दोस्तों वही डालिए जो उसमें लिखा रहता है और एक बात ध्यान देने वाली बात है कि जो आपका योर ओविजेंट होता है वह भी दिया रहता है प्रशन में ही आप दोस्तों इसके आथों में जो था अप्लिकेशन यह है यूर सैलेश सर्मा आफ क्लास 10 इन गवर्मेंट हर सकंडी स्कूल रीवा MP ओके राइट एड अप्लिकेशन टू यूर प्रिस्पल आशिंग हिम तू ग्रांड यू ती डेज लिव एज यू आर इल ओके तो चली यह यह आप्लिकेशन तो फ्रंट यहिए आपकी अप्लिकेशन इलिनस की है तो आभ लोग देख लिजे बाकि जो मैंने आप लोगों को कुछ बताएं है तरीके कि कैसे करना है क्या चेंज करना है बीच बीच में वह बाहिए रहेगा जो मैंने अभी बताया है उके उन बातों का ध्यान रखना बाकि शेम यही रहता है तो आप लोग अच्छी देख लीजिए अब चलिए बढ़ते अब है देश्टों सेक्षन सी ग्रामर ऑके तो इसमें जो कोशन आप लोग देख लीजिए इसका चलिए बाइब बता जाता हूं इनका अंसर्स तो पहला है जो कर चुछ नहीं लिखा है कि फिल इन दा ब्लैंक्स चूजिंग करेक्ट आप सर्समें पहला कोश्चन है शीज इसमें दोस्तों क्या भरा जाएगा बाइंग ओके सीज तिंकिंग आफ बाइंग गार दूफरा है माई फादर इजा डैस डैस टीचर जिसमें दोस्तों भरा जाएगा रिटायर्ड ओके तीसरा है ही इज डैस डैस ऑनेस्ट मैन इसका दुस्तों होगा एन इसमें खाली साम प्लयां जोटाय हो तो ही डाज़ नाट है डाज डास मनी लेपके दिसमें दिसमें भुद्ध कर जाएगा एद एडाज मारी लेफट पाच्मा है डाज डास कम आई इन सर इसमें दुस्तों होगा इंचर ओके तरह यू आज चीटिंग डास डास सीथा एंड गीता तुष्का दोस्तों होगा बिट्वीर यू आ सीटिंग बिट्वीर सीटा एंड गीता सात्मा है सी डैस डैस टू कि यहां दूस्तों हो गया होगा यहां दूस्तों होना चाहिए टाट ओके सीट डैस डैस टाट इन दिस स्कूल तो इसके खाई सरे दोस्तों भरा जाएगा है ओके है भरा जाएगा यह वाला आप सब तो यह रहे आप कोश्चन अब चलिए बढ़ते हैं नेश्ट कोश्चन तरफ जो की सात्मा कोश्चन है ट्रांसलेट दा फॉलोइंग सेंटेंसे इंट्व इंग्लीज एड़ फाइब ओके जो जो च्छन था इसमें दूस्तों कोई पांच ही करना था आप लोगों को तो जो आप लोगों को अच्छा लगे तरल लगे वह आप लोग कर लिजेगा मैंने सब्सक्राइब करना कोई पांच करना है तो चलिया अमने का भी आशर आप लोगों को पता दिता हूँ तो इसमें पहला है वह पत्र लिखता है तो इसका क्या जाए दोस्तों तो ही राइट्ट सा लेटर ओके आप कैसे हो तो इसका होगा वरा हम आर यू तुस्टा है भोपाल मध्ध प्रदेश की रासधानी है तो इसका हो जाएगा दोस्तों किया हो जाएगा भोपाल इजा कैपिटल आफ मध्ध प्रदेश तुसरा हो गया अब है चौथा मेरे विद्यालाय में 20 कमरे हैं तुसका हो जाएगा देयर आर प्वेंटी रूमस इन्माइए इसकूल है फिर है पाचवा सूर्य पूर्व से उदय होता है तो इसका होगा दस संढ्राइज इंदा किया मैं अंदर आ सकता हूं तो इसका अंसर वह दुस्तों में आई कमिन अंत में कोश्चन मार्क लगा देना में आई कमिन हो रही है इट इज रेनिंग ओके आप चलिए बढ़ते हैं नेस्ट कोस्टन की तरफ है तो जो किया सेक्शन डी सेक्शन डी है प्रोज एंड प्वेट्री इसमें आठमा कोस्टन है रिट दा फॉलविंग इस्ट्राइट क्यार्फुली एंड एंसर दा कोस्टन गिवन बिलो इट तो चलिए इनके यह पैफेज है आप लोगों को जो आपके बुक से ही पैसेज है लेसन की बीच से तो आप सब्लों को इसको पड़कर अंसर देना है तो पहला फोचन हैं तो डॉट बज फॉप्रॉब हियर मी इंस तो इसका उताहे फ़्लाइगा पहला डॉट मोव फ्रॉप फॉन हेयर दोसरा है फ्रॉम वीच लेसन है जाक्सट प्रेक्ट बीन सकन टेकन तो इसका उतर अव्टर ह कि सरदार कि सन वाज सरदार भगत सिंग्द ब्रदर ये फॉल्सले से ऑग, फिर है और तो थो इसका अंमर रहेगा सरदार किसन सिंग शरदार किसन सिंगwią आजने सु खंग सोरसे तो टेक भगत सिंग्द और सिंग्द के अब चली बढ़ते हैं next question की तरफ जो कि नावा question है इसे में दोस्तों वाई सेम है पैसेज दिया है आपको question के answer बताने हैं तो पैसेज आप लोग पढ़ सकते हैं आप चाहिए देखते इसके जो question answer है तो पहला है कि दवर्ड इन दपैसे सिमिलर इन दा मीनिंग टू डिसेबल इज तो इसका हो जाएगा क्रिपल ओके अब है बी नंबर वाट हैड काश्ट दा डिसेबल्टी टू दा वोई तो इसका हो जाएगा ही गाट बंट ओके अब है नेस्ट कोश्टन दब नेम आप दा बॉई वाज तो इसका उतर जाएगा अंसर जाएगा आप सन जो सिकंड वाला है ग्लेन कैनिंगन और है नेस्ट कोश्टन जो किया आप लोगों का हाव डिन मदर हेल्प दा बॉई टू आवर कम इस डिसेवैलिटी तो इसका अंसर हो का दोस्तों इवरी डेव कि मदर मसाज्ट हीज लीटिल लेक से ओके अब चलिए बढ़ते नेस्ट कोश्टन की तरफ कि दस्मा कोश्टन है इसमें दिया है अंसर एनी थ्री आप दा फॉलोइंग इन थर्टी वर्ड तो पहला कोश्टन है इसमें फिस आप लोगों कोई एक करना है यह एक दूसरे क् तो पहला है वाट दिट्री दिशनरीज डू वाइल गोइंग टुवाट्स दा प्लेस आफ एक्सक्यूटेशन तो इसका अंसर मैं अब लोगों को दिखा देता हूं आप चलिए बढ़ेवें नेक्ट कोश्टन की तरफ है वाट वाज दयूटी आफ द लिटिल वोई तो चलिए इसका भी अंसर देख लिजिए आप लोग तो फ्रंट्स यह रहा आंसर ओके अब लोग लिए अपस्टन लिख लिजिए आप चलिए बढ़ते हैं नेक्ट कोश तो चलिए इसका भी आंसर देख लिजिए आप लोग तो फ्रेंट्स यह रहा आंसर तो आप लोग अच्छी तरह देख लिजिए अब चलिए बढ़ते हैं नेश्ट कोश्चन की दोर तो इसका भी आसर आप लोग देख लिजिए चलिए तो फ्रेंट्स यह रहा आंसर तो आप लोग अच्छी तरह देख लिजिए अब चलिए बढ़ते हैं नेश्ट कोश्चन की ओर नेम दा थ्री पेट्रियोट्स वो सेक्रिफाइज देर लाइफ फर दा फ्रीडम आफ मदर लैंड दे सेम डे अट लाहौर तो चलिए इसका भी आसर देख लिजिए तो फ्रेंट्स यह रहा आपका अंसर इस कोश्चन का अब चलिए बढ़ते हैं नेश्ट कोश्चन की ओर कोश्चन है हाओ डिट दा कोश सपोर्ट ममता तो इसका भी आसर आप लोग देख लिजिए तो फ्रेंट्स यह रापका अंसर तो अब अच्छी तरह देख लिजिए ओके अब चलिए बढ़ते हैं नेश्ट कोश्चन की ओर कोश्चन है रिट दा एक्स्ट्रेक्ट कैरफुली एंड एंसर दा कोश्चन गिवें बिलोग इट इस पॉइम को पाटकर आप लोगों को कोश्चन के अंसर देने हैं जो कि आपके बुक से ही है तो चलिए मैं बदाता इस इन कोशिंस का अंसर तो पहला कोश्चन है इन दा हाट्स आफ़्द डेहर इच दिया रीज तो इसका अंसर होगा आप संट से कंड वाला दबार संसाइन जूतरों कोशने इन थाट से आफड़ पो यार्द इसका अफ़ाइं सर दा विंड आफ आटम ओके ने मृत पैया तो इस परम के नाम है children ओके तो यह रहा बार में question का solution आप देखते हैं तीराहमा question जो की है वेर डू दा विंडो जो पेन ओके तो इसका अंसर हो जागा दोस्तों तो फ्रेंट इसका अंसर होगा दे ओपेन वेर फार्ट सार सिंगिंग स्वैलोज एंड दा ब्रुक्स आफ मौरिनिंग रन ओके अधि दोस्तों जो आपका नेक्स कोश्चन है दूसरा वाट डज तो यह नहीं है यह वाट डज डार्कनेस इस्टैंड फार इंदा पोयम तो इसका अंसर हो दोस्तों डार्कने इस्टैंड फार इग्नोरेंस इंदा पोयम यह आपका अंसर हो जाएगा फिर है चोधाम कोश्चन वाट लाइज इन दा हाट आफ चिल्डेंड ओके तो इसका अंसरोग दोस्तों आप लोगंका इन देर हाट्स देर आर दबार्ट संसाइन ओके फिर हैं नेस्ट कोश्चन तो इसका अंसरोग दोस्तों इन दाफ पोयम लाइट इस्टैंड फार नॉलेज ऊके फिर है कोश्चन जो कि आपके पेपर के लास्ट कोश्चन है और यह अपके वर्क्बॉक के कोश्चन है ओके यह अब लोग याद ऩण दा बॉए वाज हैपी डिकाज ही वोग विफोर दा मॉर्णिंग अंड ही बोक अप अरली ओके यह आपका अंसर हो जाएगा इस कोस्टिन का ओके फिर नेश्ट कोश्टिन हाव डाजा मास्की टो बिगिन इस लाइफ एड वेर तो इसका अंसर हो दोस्तों तो इसका अंसर हो दोस्तों मास्की टो बिगिन्स इस लाइफ एज लार्वा लिविंग इन वाटर ओके अब चलिए बढ़ते हैं नेश्ट कोश्चन की ओर इस रहा है वाइड डिड़ वोमेन इस्टार्ट रॉनिंग ओके तो इसका अंसरोगा दा वोमेन इस्टार्टेड रॉनिंग विकाज सी सदा फॉमिडेबल आर्मी एंड सी पनिकड ओके इस नेश्ट कोश्चन इन वाट ये निए डजनट आकर वाई तो इसका अंसर होगा दोस्तों आप लोग का तो इसका अंसर होगा मलेरिया डज नाट आकर इन ड्राइड डिजर्ट कंट्रीज विकाज मास्की जोज कैन नाट ब्रीड दियर ओके फिर लाश्ट कुश्चन पंद्रहवे का वाट इस दा कार्ट कैरिंग ओके तो इसका अंसर दोस्तों दा कार्ट इस कैरिंग में एंड लो संट आई होब आप लोगों को ये वीडियो अच्छे ले लगी होगी यदि यह वीडियो अच्छी होगी तो लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब जरू करना तो चलिये मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो साथ तब तक लिए जय भारत वन्दे मातरां